दोस्तों, आयोग ने लेखपाल का जो रिवाइज्ड आंसर की है, इसको जारी किया है। बहुत जल्दी इनका आंसर किया गया, बहुत अच्छी बात है। सो बहुत दिन तक आपको बर्डन नहीं लेना पड़ेगा। और इनका answer Key जो आया है उसमें आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन को चेंज नहीं किया गया है। वैसे अगर आप देखेंगे तो 20 क्वेश्चन पे आपत्ति जताई गई थी, मतलब छोटे बड़े जितने भी भाई सभी लोगों ने अपना अपना डाल दिया था जिनको ऑब्जेक्शन था। तो लगभग 20 क्वेश्चन पे आपत्ति जताई गई थी, जिनमें से आप देख सकते हो यहाँ पे तीन क्वेश्चन को आ, तीन क्वेश्चन पे यहाँ पे जो है रिवाइज्ड आंसर की होके आया है। यहाँ पे जो पंद्रहवा क्वेश्चन है आपका, इस पे फुल मार्क्स मिला है। मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा क्वेश्चन था वो। पंद्रहवा क्वेश्चन है और आप देख सकते हैं इक्कीसवां है, इक्कीसवें में बी राइट आंसर होगा और उनहत्तरवें में डी राइट आंसर होगा, ठीक है। तो पंद्रह, इक्कीस और उनहत्तर तीन क्वेश्चन पे इन्होंने चेंज किया है, ठीक है। तो फटाक से देख लेते हैं कि ये, ये कौन से क्वेश्चन है। तो पंद्रहवा क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पे, आ, एक सेकेंड, ठीक है। पंद्रहवा क्वेश्चन है आपका जीवनपति वाला क्वेश्चन, जो जीवनपति करके एक आया, आया था, इसमें आपको फुल मार्क्स मिलता है, ठीक है। आयोग की तरफ से इसमें आपको फुल मार्क्स मिलता है, एक नंबर यहाँ पे आपको मिलता है। आपने अगर महीपति किया है, आदमी लगाया है, पति लगाया है, कुछ भी लगाया है या यमराज लगाया है, इसमें आपको एक नंबर पूरा मिल रहा है, ठीक है, इसमें फुल मार्क्स मिल रहा है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन था, इक्कीसवां क्वेश्चन था। इक्कीसवें क्वेश्चन में बहुत लोगों ने ये डी वाला मार्क किया है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने जो आयोग ने रिवाइज्ड आंसर की जारी किया है, इसमें इन्होंने विंध्याचल पर्वत पर घने जंगल है इस शब्द को, इस स्टेटमेंट को सही माना है, ठीक है, इस वाक्य को इन्होंने सही माना है, बाकी और ये तीनों गलत हैं। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे पहला, तीसरा और चौथा, ठीक है, पहला, तीसरा और चौथा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही होगा। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी मार्क किया है उनको यहाँ पे एक नंबर मिलता है, बाकी और कुछ अगर आपने मार्क किया है तो वो आपका गलत है। तो जिन्होंने बी मार्क किया है वो सही है, ठीक है। और एक क्वेश्चन पे इन्होंने चेंज किया है जो कि है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, ठीक है, आप देख सकते हो, एक सेकेंड मैं जा रहा हूँ फटाक से। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर में इन्होंने जो चेंज किया है आप देख सकते हो, बहुत लोगों ने एन एच टू मार्क किया था। राष्ट्र, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है जो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है? ध्यान रखना कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। तो बहुत सारे लोगों ने एन एच टू मार्क किया था और अगर आप जाएंगे गूगल पे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं आपको सीधे ले चलता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे the longest national highway that passes through the Uttar Pradesh is N H two, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ गूगल पे भी यही आ रहा है कि एन एच टू जो है ये आ, मतलब ये, और मैं तो नीचे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है, और मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन जब मैंने यहाँ पे डाला यूपी लार्जेस्ट हाईवे तो यहाँ पे यही दिखा रहा है, ठीक है। तो एकदम से क्वेश्चन से मैच हो रहा है, the longest national highway passes through the Uttar Pradesh is N H two. लेकिन यहाँ पे जो है आयोग ने इस आंसर को गलत माना है, यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी। ये एक तरह से अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन बढ़ना भी नहीं, बढ़ना भी नहीं चाहिए। मतलब यहाँ पे ऐसे में, ऐसे चीज़ों में आप इनमें से कोई नहीं ऑप्शन दे रहे हो, ठीक है, जो कि कुछ अजीब टाइप में इसका ऑप्शन भी है। आप देख सकते हो एन एच फोर है, एन एच एट है, एन एच टू है। यहाँ पे इनमें से कोई नहीं इन्होंने राइट आंसर मांगा है, माना है, जो कि मुझे सही नहीं लगा, ठीक है। यहाँ पे इनको ऑप्शन देना चाहिए था। सो, यहाँ पे ये तीन क्वेश्चन पे इन्होंने जो रिवाइज्ड आंसर की है वो जारी किया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी मिली होगी। एक चीज़ मैं आपसे और कहना चाहूँगा कि जिस तरह से रिवाइज्ड आंसर की जल्दी से जल्दी आपको देखने को मिल गया, बहुत दिन तक आप परेशान नहीं हुए, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि जल्दी से जल्दी इसका आपको रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। सो, तो वीडियो को बहुत लंबा नहीं करेंगे, मिलते अगली वीडियो में, पढ़ाई करते रहिएगा। जय हिंद।